नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। RJD सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव जब से केली बंगले से रिम्स में शिफ्ट हुए हैं, उसके बाद उनसे मिलने वाले लोगों का तांता लगा है। हर शनिवार का दिन मुलाकात करने का होता है। ऐसे में जो उनके समर्थक हैं, जो कार्यकर्ता हैं, वो लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने पहुंचते हैं। लेकिन इन सब के बीच बड़ी खबर सामने आ रही है। डॉक्टर्स बता रहे हैं कि लालू प्रसाद यादव की जो किडनी है वो मात्र पच्चीस प्रतिशत ही काम कर रही है, बाकी की किडनी जो है वो फंक्शनिंग नहीं कर पा रही है, जिसको लेकर समस्या बताई जा रही है। जो डॉक्टर लालू प्रसाद यादव की हेल्थ को मॉनिटरिंग कर रहे हैं, उन्हीं डॉक्टर्स का कहना है कि लालू प्रसाद यादव की स्वास्थ्य स्थिति अभी बिल्कुल सही नहीं है। चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता लालू प्रसाद यादव के स्वास्थ्य को लेकर उनका इलाज कर रहे डॉक्टर उमेश प्रसाद ने बड़ी और अहम जानकारी दी है। डॉक्टर उमेश प्रसाद के अनुसार लालू प्रसाद यादव की किडनी सिर्फ पच्चीस फीसदी ही काम कर रही है। ऐसे में आगे के दिनों में उनकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव फिलहाल रिम्स में भर्ती हैं और वो डायबिटीज और गुर्दे की बीमारी से ग्रसित हैं। उमेश प्रसाद ने शनिवार को मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि लालू प्रसाद यादव की किडनी पच्चीस फीसदी ही फंक्शनिंग कर पा रही है। यह स्थिति अलार्मिंग है इस वजह से क्योंकि ऐसी स्थिति में कभी भी उनके किडनी की फंक्शनिंग अचानक से बंद हो सकती है। ऐसा आने वाले दो से चार महीनों में भी हो सकता है। इसकी कोई सटीक प्रेडिक्शन नहीं की जा सकती है। उन्होंने आगे कहा कि जिस रफ्तार से उनकी बीमारी बढ़ रही है चिंताजनक है। उन्हें बीस साल से मधुमेह भी है। ऐसे में अंदर अंदर ऑर्गन का डैमेज होना काफ़ी पहले से शुरू हो चुका है, इसलिए अभी फिलहाल उन्हें काफ़ी देखरेख की ज़रूरत है। तो लालू प्रसाद यादव का इलाज कर रहे डॉक्टर्स का कहना है कि उनकी जो किडनी है वो मात्र पच्चीस फीसदी ही काम कर पा रही है। किडनी की जो फंक्शनिंग करने की कैपेसिटी है वो बिल्कुल लो हो चुकी है। और साथ में डॉक्टर्स का ये भी कहना है कि अंदर ही अंदर जो उनका ऑर्गन है वो डैमेज होते जा रहा है। बीस साल से उन्हें मधुमेह की समस्या है, ऐसे में ये समस्या और भी गंभीर होती जा रही है। और ये भी कहना है कि दो से चार महीने में उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ सकती है। ऐसे में उनकी देखरेख को और भी सही तरीके से करने की ज़रूरत है। और कहीं ना कहीं लालू प्रसाद यादव का जो इलाज चल रहा है उसमें तेज़ी लाने की भी ज़रूरत है। तो जिस हिसाब से डॉक्टर्स का कहना है, ऐसे में कहीं ना कहीं जो उनके समर्थक हैं, जो उनके अपने हैं, चाहने वाले हैं, वो अभी चिंतित हैं। लालू प्रसाद यादव के स्वास्थ्य को लेकर उनके समर्थकों में चिंता जाहिर है, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके बाहर निकलने को लेकर, बेल को लेकर उनके समर्थक पहले ही लगातार सरकार से अपील कर चुके हैं।
Facebook के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए लालू प्रसाद यादव की रिहाई को लेकर कैंपेनिंग भी चलाई जा चुकी है। और ऐसे में अगर ये खबर सामने आना है कि लालू प्रसाद यादव की स्वास्थ्य स्थिति जो है वो बेहतर नहीं है और उनकी जो किडनी है वो पच्चीस फीसदी ही काम कर रही है, कहीं ना कहीं लोग इससे चिंतित हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4Nation. नमस्कार।